Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम एक नया कोर्स जो है स्टार्ट करने वाले हैं। आप लोगों को मैंने बताया था रिसेंटली कि एक नया कोर्स जो है आप लोगों के लिए आने वाला है, that is your certificate physical and human geography G C Leong. बहुत ही इंपॉर्टेंट ये बुक है मैं कहूँगा geography के लिए। और जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारे चैनल पे जो एन सी ई आर टी geography है क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो चार बुक है, ठीक है, वो ऑलमोस्ट अब कवर कंप्लीट हो चुकी है। सिर्फ जो India people and economy class twelfth की एक geography की बुक है उसके कुछ लास्ट के चार पांच चैप्टर्स के आसपास बचे हुए हैं, वो भी बहुत जल्द कवर हो जाएगा। मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे अभी वही चल रहा है। बाकी हफ्ते के तीन दिन, that is Thursday Friday Saturday, सुबह के आठ बजे ये कोर्स स्टार्ट हो चुका है, मतलब आज से स्टार्ट हो रहा है। और जब वो geography कंप्लीट हो जाएगी इंडिया पीपल एंड इकोनॉमी, तो उसके बाद फिर हफ्ते के छः के छः दिन जो है वो यही कोर्स आपका जो है physical certificate physical and human geography G C Leong का चला करेगा, ठीक है। तो इस कोर्स के बारे में हम लोग थोड़ा सा आज ये देखेंगे कि इस कोर्स में हम लोग क्या पढ़ेंगे, सिलेबस वगैरह क्या रहेगा। तो पहले मैं आप सभी लोगों से थैंकफुल हूँ, मतलब जिन लोगों ने भी इस कोर्स की डिमांड करी और आप लोगों के डिमांड की वजह से ही ये कोर्स जो है यहाँ पर आ पाया है। तो मैं आप सभी लोगों से ये भी रिक्वेस्ट करूँगा कि अब आप लोगों ने जब इसकी डिमांड की थी और आपके डिमांड पर जब ये कोर्स आ रहा है तो प्लीज़ इस कोर्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। अगर आपको कहीं पर भी किसी चीज़ की कोई कमी लगती है या आपको कुछ चीज़ ऐसी लगती है कि कुछ और बेटर तरीके से चीज़ें हो सकती हैं तो अपने फीडबैक्स जो है वो भी हमें ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोगों को कंटेंट इस चैनल का पसंद आ रहा है तो आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा सो that की वीडियोस के नोटिफिकेशंस वगैरह जो होते हैं वो बिल्कुल मिस आप लोगों से ना हो, ठीक है। तो बुक जैसे कि आप लोगों को पता है certificate physical and human geography, ठीक है, इसमें दो पार्ट है। तो अभी हम बेसिकली फिलहाल स्टार्ट करेंगे part one, that is your physical geography करके पहला पार्ट है, और दूसरा जो है वो climate and weather and natural vegetation को लेकर है, ठीक है। तो वो हम देखेंगे थोड़ा सा उसके बारे में सिलेबस में हम लोग देख लेते हैं क्या क्या चीज़ इसके उसमें हम कवर करेंगे, ठीक है। देखिए ये इसका कंटेंट है, that is part one physical geography. इसमें जो नंबर वन चैप्टर है, सबसे पहला चैप्टर है that is about the earth and the universe, ठीक है। earth के बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़ेंगे, the shape of the earth और ये सारी चीज़ें। सोलर सिस्टम के बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे, earth के जो मूवमेंट्स होते हैं, किस तरीके से डे एंड नाइट होता है, किस तरीके से earth का रिवॉल्यूशन है, रोटेशन को लेकर चीज़ें हैं। हम लोग लैटिट्यूड लॉन्जिट्यूड, काफ़ी सारे लोगों को लैटिट्यूड लॉन्जिट्यूड में जो है वो कंफ्यूजन होता है। वैसे तो खैर हम इन चीज़ों को पहले भी देख चुके हैं, लेकिन यहाँ पर फिर से इस बुक में जब चीज़ें दी गई हैं तो उनको देखेंगे। लॉन्जिट्यूड से टाइम कैसे डिसाइड होता है, स्टैंडर्ड टाइम क्या है, इंटरनेशनल डेट लाइन क्या है, ये सब चीज़ें हम यहाँ पर इस चैप्टर में कवर करेंगे। इसके बाद जो सेकंड चैप्टर है that is about the earth crust, ठीक है। इसमें जो स्ट्रक्चर ऑफ the earth है, क्लासिफिकेशन ऑफ rocks, जैसे कि हमने पहले भी बात की हुई है अपनी एन सी ई आर टी की बुक्स में about the types of rocks, जैसे कि इग्नियस rocks है, सेडिमेंट्री rocks है, मेटामॉर्फिक rocks है, इनका लैंडस्केप पर क्या असर पड़ता है, earth के मूवमेंट्स क्या है, मेजर landforms क्या है, types of mountains, type of plateaus, type of plains, इनके बारे में बात करेंगे। अगले चैप्टर रहेगा about the volcanism and earthquakes, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। टाइप्स ऑफ volcanoes के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, कितने टाइप के हमारे इंट्रूसिव landforms वगैरह होते हैं वो हम पढ़ेंगे, किस तरीके से volcano का ओरिजिन होता है, डिस्ट्रीब्यूशन क्या है volcanoes का इन the world. इसमें के बाद जो इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं, जैसे कि आप जैसे गीजर्स, हॉट स्प्रिंग्स, फिर earthquake के बारे में some major earthquakes, distribution of earthquakes, इनके बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। इसके बाद जो चौथा चैप्टर है that is about the weathering, mass movement and ground water, ठीक है। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जो हमने अपनी एन सी ई आर टी की बुक में पढ़ा है with the name of geomorphic processes, ठीक है, जो हमारे जियोमॉर्फिक प्रोसेस है, जियोमॉर्फिक एजेंट्स हैं, जैसे कि weathering है, mass movement है, ग्राउंड वाटर से किस तरीके से होती है weathering वगैरह, तो ये सब हम यहाँ पर जो है वो अच्छे से इस चैप्टर में कवर करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो चैप्टर दिए गए हैं that is starting from chapter number five, ये पूरा का पूरा आप कह सकते हैं जो एन सी ई आर टी का हमारा एक चैप्टर है, सेवेंथ चैप्टर, ठीक है, फंडामेंटल्स ऑफ physical geography का जो सेवेंथ चैप्टर है, जहां पर हमने different types of landforms के बारे में पढ़ा है, तो वो यहाँ पर अलग अलग चैप्टर में दिया गया है। तो आप समझ सकते हैं कि हम यहाँ पर चीज़ों को थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे, ठीक है, कि running water से कौन कौन से landforms बनते हैं, glaciers से कौन कौन से लैंडफॉर्म बनते हैं। इसके बाद यहाँ पर दिया गया है डेजर्ट landforms, ठीक है, limestone and chalk landform, जिसमें हमने कास्ट टोपोग्राफी की बात की है। लेक्स के बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे, coastal landforms के बारे में पढ़ेंगे, islands एंड कोरल रीफ्स के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, और हम यहाँ पर पढ़ेंगे ओशियंस के बारे में। ये जो चैप्टर ओशियंस का है ये काफ़ी अच्छा चैप्टर इसमें दिया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें पूरा का पूरा जो आपका ocean के temperature को लेकर बात है, ocean की सैलिनिटी को लेकर बात है कि किस तरीके से जो ocean वाटर है उसका मूवमेंट्स होता है, ठीक है, Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean, हर एक एक ocean का हम लोग यहाँ पर जो है सर्कुलेशन वगैरह इस चैप्टर में देखेंगे। तो जो ये पहले दस बारह चैप्टर है, ट्वेल्व चैप्टर जो है ये आपके पार्ट वन कवर करते हैं, that is your physical geography. और इसके बाद जो पार्ट टू है that is your weather, climate and vegetation, chapter number thirteen से स्टार्ट होता है। इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं, थोड़ा बहुत हमें पता है, अब हम एन सी ई आर टी पढ़ के आए हुए हैं तो हमें चीज़ों के बारे में आइडिया है, हम बिल्कुल भी एक कह सकते हैं कि ब्लैंक मोड में नहीं है, हमें चीज़ों का थोड़ा बहुत आइडिया है कि जैसे weather और climate में क्या अंतर होता है, difference between weather and climate, temperature में क्या है, विंड्स, सनशाइन, क्लाउड्स, इन सब चीज़ों के बारे में हमें थोड़ा बहुत चीज़ें पता है, उसको हम थोड़ा सा और डिटेल में अब यहाँ पर चीज़ों को आप कह सकते हैं कि एक लेवल ऊपर बढ़ के देखेंगे, क्योंकि हमें एन सी ई आर टी से चीज़ों का थोड़ा बहुत आइडिया है, ठीक है। सिमिलरली हम climate की बात करेंगे, जैसे कि इंसोलेशन क्या है या फैक्टर्स अफेक्टिंग the climate क्या है, temperature के बारे में, फैक्टर्स अफेक्टिंग temperature, इन सब के बारे में बात करेंगे। इसके बाद हम लोग जो है डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लाइमेट्स की यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा एक्सटेंसिव यहाँ पर कवरेज है डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लाइमेट्स को लेकर, जैसे चैप्टर फिफ्टीन में है आपका hot and wet equatorial climate, फिर यहाँ पर है tropical monsoon and tropical marine climates, इसके बाद यहाँ पर है the savanna and the Sudan climate, the hot desert and the mid latitude climate, the warm temperate western margin that is your Mediterranean climate, ठीक है। इस तरीके से सारे climate जितने भी टाइप के हैं, टेम्परेट, कॉन्टिनेंटल, स्टेपी climate, और हर चैप्टर के अंदर हम लोग ये कवर करेंगे कि इस तरीके का climate जो है वो कहाँ पर पाया जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, वहाँ पर climate किस तरीके का होता है, नेचुरल vegetation कैसी होती है और इकोनॉमिक डेवलपमेंट उस एरिया का, उस रीजन का किस तरीके का है, ठीक है। Similarly for the China type climate या British type climate, Siberian climate, ये सारे के सारे क्लाइमेट्स के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। That is your Laurentian climate, the Arctic and the polar climate. तो ये सारे के सारे जितने भी टाइप ऑफ क्लाइमेट्स यहाँ पर होते हैं, इनके बारे में बहुत डिटेल में हम लोग समझेंगे कि इनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न कैसा है, climate कैसा रहता है यहाँ पर, इकोनॉमिक डेवलपमेंट वगैरह कैसे है और क्या क्या एक्टिविटीज इन रीजन्स में होती हैं, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट ये बुक रहने वाली है। मैं कहूंगा कि पच्चीस चैप्टर की टोटल ये ओवरऑल बुक है। हम लोग कोशिश करेंगे इस बुक को जितना जल्द से जल्द कंप्लीट करने की, क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली हम लोग इसको डेली ही करेंगे। कुछ दिनों के बाद तो ये बुक डेली हो जाएगी फिलहाल, लेकिन तीन तीन दिन भी हम इसको कर रहे हैं तो हम काफी अच्छे से डिटेल में जो है वो चीज़ों को समझते चलेंगे, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा इसका जो कवरेज रहने वाला है पच्चीस चैप्टर का, वो मैंने आपको दिखा दिया है। अब हम जाके ये देखते हैं कि हमें कहाँ पर क्या चीज़ें मिलेंगी, यानी कि पूरा का पूरा कोर्स वगैरह जो है वो हमें कहाँ पर किस तरीके से अवेलेबल होगा। तो ये देखिए, देखिए जो कोर्स है वो आपको अवेलेबल रहेगा दो जगह, ठीक है। ये मैं आपको पहले भी और कोर्सेज के लिए भी ये चीज़ सेम है, तो इस कोर्स के लिए भी यही रहेगा कि जो हमारा फुल कोर्स है, फुल कोर्स का मतलब होता है, आप अगर फुल कोर्स की बात कहें तो फुल कोर्स में आपके वीडियोस तो आते ही हैं जो कि आपको यूट्यूब में भी मिलेंगे। वीडियोस के साथ साथ आपको शॉर्ट नोट्स देने की भी हम लोग कोशिश करेंगे, ठीक है, शॉर्ट नोट्स और प्लस चैप्टर वाइज क्विजेस, ठीक है, चैप्टर वाइज क्विजेस, ये तीनों चीज़ें मिला के आपको जो है हमारी वेबसाइट पे मिलेंगी। और इस कोर्स का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी तो बेसिकली कोर्स जो है वो वेबसाइट पे एक्टिव नहीं होगा, लेकिन जैसे जैसे वीडियोस आगे बढ़ते जाएंगे तो थोड़े से वीडियोस के बाद ये कोर्स जो है आपको वेबसाइट पे दिख जाएगा, तो वहां पर जाके आप उस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप सिर्फ वीडियोस देखने के इच्छुक हैं तो वो आपको हमारा जो यूट्यूब चैनल है, जहां पर अभी आप ये वाला वीडियो देख रहे हैं, वहीं पर जब भी डेली वीडियोस अपलोड होते जाएंगे तो वहां पर इसके जो वीडियोस हैं वो आपको वहां पर भी अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए आप लोगों को करना क्या है कि इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करके रखें, सो that कि जब भी नया वीडियो पोस्ट होता है, जब भी नया वीडियो पब्लिश होता है तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आपको ढूंढना ना पड़े, बार बार जाके आप वीडियोस को ढूंढे ना, जब भी आपको नोटिफिकेशन मिले आप उसके थ्रू जो है वो पढ़ सके, ठीक है। तो ये सारा का सारा इस कोर्स के बारे में है। कोर्स काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव रहने वाला है और आज जो लोग इस चैनल पे अभी तक ज्योग्राफी फॉलो कर चुके हैं, ठीक है, उनको काफ़ी उम्मीद है इस चैनल से और मुझसे स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो तो उनकी उम्मीदों पर पूरा खरा उतरने की कोशिश की जाएगी। अगर फिर भी आप लोगों को कुछ भी चीज़, मैं कोर्स स्टार्ट हो रहा है मैं उससे पहले ही आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों को कोई भी चीज़ ऐसी लगती है जो शॉर्टकमिंग्स रह गई थी, कुछ ऐसी कमियां रह गई हों जो पिछले कोर्सेज में, पिछले ज्योग्राफी क्लासेस में हम लोगों ने नहीं कवर की है, तो आप लोग प्लीज़ उसके बारे में भी जो है पहले ही बता दें, ताकि एक दो वीडियोस के बाद हम चीज़ें जो है उसको इंप्लीमेंट करके अगर कहीं पर भी कोई भी स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट है तो वो हम ज़रूर कर लें, ठीक है।
तो चलिए यही इन्फॉर्मेशन थी इस वीडियो में आज के लिए। कल से अब इसमें जो है वो रेगुलर वीडियोस जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। जो पहला चैप्टर आपका the earth and the universe है उसको लेकर हम लोग कल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो जो लोग भी इस कोर्स का अवेट वेटेड था, काफ़ी अवेटेड था ये कोर्स, आप लोगों ने काफ़ी इसकी डिमांड की थी, तो मैं फिर से आप लोगों से वही कहूँगा कि ज़रूर से इस कोर्स को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस इन्फॉर्मेशन को लोगों तक पहुंचाइए कि ये जो कोर्स वगैरह है यहाँ पर स्टार्ट हो गया है फाइनली, और किस तरीके से कोर्स वगैरह रहेगा वो मैंने आपको पूरा पूरा बता दिया है। इस वीडियो को आप लोग लोगों के साथ और अपने फ्रेंड्स अपने कलीग्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उन लोगों को ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल जाए, ठीक है। बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहते हैं, कोई भी अगर आप हमसे बात कहना चाहें, कुछ फीडबैक देना चाहें, कुछ पूछना चाहें, तो उसके लिए आप हमारी ईमेल आईडी का भी यूज़ कर सकते हैं, that is ookul dot C O at the rate Gmail dot com, ठीक है। चलिए मिलते हैं कल के लेक्चर से। नंबर वन चैप्टर को हम लोग स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट चैप्टर को। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.